ताज जिले के कतरास थाना इलाके के टंड़ा बस्ती में चार महीने पहले दो परिवारों के बीच श्राद कर्म के दोरां मारपीट की घटना हुई थी जिसमें कई लोग घायल हुए थी इस घटना में एक बुजर्ग महीला बल्या देवी की हत्या हो गई थी बुजर्ग महीला को चार पहिया वाहन से कुचल कर मार दिया गया था घटना के बाद पुजर्ग बख्ष ने अपनी मा की हत्या का मामला कतरा स्थाने में दर्ज कराया था जिसमें आज नामजद लोगों को आरोपी बनाया गया था मामले में दो लोगों की गिरफदारी करने के बाद अन्य लोगों को गिरफदार नहीं किया गया है जिसे लेकर 25 अक्टूबर को मुर्तक बुजुर्ग महिला के परिजन कतरास थाने के सामने एक दियोस्य धरने पर बैट गए और सभी आरोपियों को जल्द गिरफतार करने की मांग करने लगे परिजन कारियों का कहना है कि पोलीस जान मूझ कर उनकी मां के आरोपियों की दिरफतारी नहीं कर रही है अब तब पोलीस के दोरा क्या कारवाई की गए न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगाता.in के साथ